जय हिंद, जय Bharat. दोस्तों, Jalianwala Bagh श्रृंखला के भाग दो में आपने देखा कैसे General Dyer ने 13 अप्रैल 1919 को Amritsar के Jalianwala Bagh में एक हज़ार निर्दोष निहत्थे लोगों को भून दिया था। आज बात करेंगे उस जनसंहार के बाद अंग्रेज़ों द्वारा Amritsar की जनता पर किए गए अत्याचारों की। 13 अप्रैल को ही पंजाब के लेफ्टिनेंट गवर्नर माइकल ओडायर ने पंजाब में मार्शल लॉ लगाने के लिए Bharat सरकार के पास प्रस्ताव भेजा। अपनी किताब India as I knew it में ओडायर लिखते हैं, Bharat सरकार ने मार्शल लॉ लगाने के मेरे प्रस्ताव को तुरंत स्वीकार कर लिया। यह General Dyer द्वारा Jalianwala Bagh में किए गए कार्य से पहले हो गया था, लेकिन संपर्क कटा होने के कारण इसकी स्वीकृति 14 अप्रैल से पहले नहीं पहुँच सकी और Amritsar तथा लाहौर में इसकी घोषणा 15 अप्रैल को ही हो पाई। इससे पता चलता है कि मार्शल लॉ की स्वीकृति मिलने से पहले डायर ने अपने आप Amritsar में मार्शल लॉ लगा दिया था। उसने आदेश जारी कर दिया था कि कोई भी व्यक्ति रात आठ बजे के बाद घर से बाहर निकला तो गोली मार दी जाएगी। परिणाम यह हुआ कि Jalianwala Bagh में 13 अप्रैल की शाम को डायर की गोलियों से जो लोग मारे गए, उनकी लाशें उस रात वहाँ से नहीं उठाई जा सकी। रात को गिद्ध और गीदड़ निर्दोष मनुष्यों की लाशों से मांस नोच रहे थे और जो लोग घायल हुए थे उन्हें भी कोई सहायता नहीं मिल सकी। वे वहीं बाग में लाशों के बीच पड़े सारी रात दर्द से कराहते रहे, उनके जख्मों से लहू बहता रहा। अगले दिन यानी 14 अप्रैल को डायर ने लाशों का अंतिम संस्कार करने की इजाजत दी, लेकिन घायल अब भी छिप छिप कर इलाज करवा रहे थे। भेद खुल जाने पर वे गिरफ्तार कर लिए जाते, क्योंकि डायर के आदेश के विरुद्ध Jalianwala Bagh में हुई मीटिंग में शामिल हुए थे। इनमें से भी कई लोग इलाज न मिलने के कारण मर गए थे और डर के कारण उनकी गिनती भी नहीं हुई थी। उसी दिन 14 अप्रैल दोपहर दो बजे डायर कोतवाली में शहर के प्रमुख नागरिकों और व्यापारियों की मीटिंग बुलाता है। वहाँ कमिश्नर मिस्टर किटचिन कहता है, आप लोग क्या चाहते हैं, शांति या युद्ध? हम सब प्रकार से तैयार हैं। सरकार सर्वशक्तिमान है, हमने जर्मनी को हराया है और कुछ भी करने में सक्षम हैं। General Dyer जो आदेश देंगे वह आपको मानना होगा।
वर्ष 1918 में प्रथम विश्व युद्ध समाप्त हुआ था। उस युद्ध में मिली जीत से अंग्रेज़ों का अहंकार सातवें आसमान पर था। किटचिन के बाद डायर भाषण देता है। वो कहता है, तुम अच्छी तरह जानते हो कि मैं सिपाही हूँ। यदि तुम युद्ध चाहते हो तो सरकार इसके लिए तैयार है, और यदि शांति चाहते हो तो मेरे आदेश का पालन करो और अपनी दुकानें खोलो, वरना मैं गोली मार दूँगा। मेरे लिए युद्ध का हर मैदान एक जैसा है, चाहे फ्रांस हो या Amritsar. दोस्तों 13 अप्रैल के जनसंहार के बाद 14 अप्रैल को दुकानदारों ने Amritsar में दुकानें नहीं खोली थी। इससे बौखलाए डायर ने वह मीटिंग बुलाई थी और इन शब्दों में लोगों को धमकाया था। कांग्रेस की जाँच रिपोर्ट के पृष्ठ उनसठ पर लिखा है, डायर के बाद Amritsar के डिप्टी कमिश्नर माइल्स इरविंग ने भाषण दिया। उसने कहा, तुमने अंग्रेज़ों को मारकर बहुत बुरा किया है, इसका बदला तुमसे और तुम्हारे बच्चों से लिया जाएगा। Jalianwala Bagh पर बनी इस वीडियो श्रृंखला के भाग एक में हमने बताया था कि 10 अप्रैल को Amritsar में खूनी संघर्ष हुआ था, जिसमें पाँच अंग्रेज़ और 20 से अधिक भारतीय मारे गए थे। इनके अतिरिक्त एक अंग्रेज़ महिला मिस शेरवुड पर हमला हुआ था। पाँच अंग्रेज़ मरे 20 से अधिक भारतीय। फिर भी 13 अप्रैल को Jalianwala Bagh में इतना बड़ा जनसंहार कर दिया और उन खूनी दरिंदों की रक्त पिपाशा फिर भी शांत नहीं हुई। सरेआम डिप्टी कमिश्नर धमकी दे रहा था कि तुमसे और तुम्हारे बच्चों से बदला लिया जाएगा। 15 अप्रैल से सभी दुकानें खुल गईं, परंतु इतने भर से अत्याचार समाप्त नहीं हुए। मार्शल लॉ की घोषणा कर दी गई जो 9 जून तक जा, जारी रहा। जिस गली में 10 अप्रैल को मिस शेरवुड पर हमला हुआ था वो लगभग 150 गज लंबी थी। 19 अप्रैल को डायर ने आदेश जारी कर दिया कि जो भी व्यक्ति उस गली से गुजरेगा उसे ज़मीन पर घुटनों के बल रेंगते हुए जाना होगा। इस क्रूर आदेश से न तो वृद्धों को छूट थी, न बीमारों को, न बच्चों को, न महिलाओं को। उसने गली के दोनों सिरों पर आर्मी की चौकी बिठा दी थी। जो भी व्यक्ति जरा भी ऊपर उठने की कोशिश करता उसको राइफल के बट से मारा जाता था। इसके अतिरिक्त डायर ने उस गली के बीच में एक टिकटिकी भी फिट कर दी थी। दोस्तों, टिकटिकी लकड़ी या धातु का बना एक तिपाया ढांचा होता था जिस पर बांधकर व्यक्ति को नंगा करके बेंतों से पिटाई की जाती थी। हंटर कमेटी ने डायर से टिकटिकी फिट करने के आदेश पर सवाल पूछा था। उसका उत्तर था, मैंने सोचा कि जब मुझे मिस शेरवुड पर हमला करने वाले मिल जाएँगे, मैं उन्हें वहाँ ले जाकर उस टिकटिकी पर बांधकर खूब मारूँगा।
सुंदर सिंह नाम के लड़के को टिकटिकी पर बांधकर तीस बेंत मारने की सजा मिली। चार बेंत के बाद वह बेहोश हो गया। उसके मुँह में पानी डालकर उसे होश में लाया गया और फिर बेंत मारे गए। कुछ बेंत खाने के बाद वो फिर बेहोश हो गया, परंतु तब तक बेंत मारे गए जब तक पूरे तीस नहीं हो गए। जब टिकटिकी से उसे उतारा गया, वो लहू लुहान और बेहोश था। और यह कोई अकेला उदाहरण नहीं था। Amritsar के अतिरिक्त पंजाब के अन्य शहरों में भी ऐसी बहुत सारी टिकटिकी फिट कर रखी थी। Amritsar के अधिकांश लोगों ने शेरवुड पर हुए हमले की निंदा की थी, पर डायर ने उन लोगों को वह सजा दी जिन्होंने शायद मिस शेरवुड को देखा भी नहीं था। डायर ने एक प्रश्न के उत्तर में हंटर कमेटी को बताया कि रेंग कर चलने के आदेश में रात के 10 बजे से सुबह 6 बजे तक छूट थी। जब उससे पूछा गया कि रात 8 बजे के बाद तो बाहर निकलने पर गोली मार देने का आदेश दे रखा था, तो कैसे रात को बाहर निकलते लोग? तो डायर कहता है कि वे लोग दिन में एक घर की छत से दूसरे घर की छत से होते हुए आगे जा सकते थे। कैसा क्रूर मजाक था। उस गली के लगभग सभी घर दो मंजिला थे और वो पापी कहता है कि गली में से निकलेंगे, दिन में निकले तो रेंग कर निकले, रात को निकले तो गोली मार दी जाएगी। तो रास्ता क्या बचा कि दिन के समय दो मंजिला घरों की छतों से छतों से छतों से होते हुए जाओ। कोई कैसे कर सकता था? लाला मेघामल ने कांग्रेस की जाँच में बताया, मेरा घर इसी गली में है, मेरी पत्नी को बुखार था, सात दिन तक उसे कोई इलाज नहीं मिल सका क्योंकि कोई डॉक्टर रेंग कर उसका इलाज करने आने को तैयार नहीं था। विडंबना देखिए, एक आदेश था दुकान खोलो नहीं तो गोली मार दी जाएगी, और दूसरा आदेश था उस गली से जाने वालों को रेंग कर जाना होगा। जिनका घर उस गली में रहा होगा उन पर कैसी मुसीबत थी। घर में रहे तो दुकान ना खोलने की सजा मिलेगी, और अगर दुकान खोलने घर से निकले तो गली से रेंग कर जाना होगा। एक और गवाह लाला रलिया राम बताते हैं, जब मैं रेंग कर जा रहा था उन्होंने मुझे लात और राइफलों के बट से मारा। पूरे आठ दिन तक हमारी गली में कोई सफाई कर्मचारी नहीं आया, न तो शौचालय ही साफ हुए, न ही घर का कूड़ा उठ पाया, न पानी था, न सब्जियाँ और न खाने का और सामान।
दोस्तों, उन दिनों शहरों में सीवरेज सिस्टम नहीं होता था। शौचालय का मल उठाने इंसानों को आना पड़ता था। डायर के आदेश के बाद उसे उठाने वाले नहीं आ रहे थे। कल्पना करके देखिए, आठ दिन तक मानव मल घर में ही इकट्ठा किया जा रहा था और पानी भी नहीं था। लोगों ने वह नर्क कैसे भोगा होगा? अंग्रेज़ सरकार की अपनी रिपोर्ट के अनुसार 50 लोगों ने उस गली में रेंग कर चलने के अमानवीय दंड को सहा था। और जो लोग डर के मारे घर के बाहर नहीं निकले, उनकी यातना कहाँ कम थी? एक और तुगलकी फरमान था कि जब भी किसी भारतीय को सड़क पर चलते हुए कोई अंग्रेज़ अफसर दिखाई दे तो रुककर उसे सलाम करना होगा। लाला हरगोपाल खन्ना बीए बताते हैं। बीए मींस वो बीए पास थे, ग्रेजुएट थे। आज ये बड़ी बात भले ही ना हो, लेकिन उस जमाने में बीए पास लोग गिनती के होते थे। समाज में बहुत सम्मान की बात होती थी। 18 अप्रैल को लाला हरगोपाल खन्ना के साथ एक बड़ी बुरी घटना घटती है। वो बताते हैं 18 अप्रैल को मैं अपने दोस्तों के साथ एक गली से जा रहा था। मैंने रास्ते में घोड़ों पर सवार General Dyer और उसके सिपाहियों को देखा। मैंने उन्हें फौजी अंदाज में सलाम किया। उन्होंने मुझसे कहा कि मुझे सही से सलाम करना नहीं आता और आदेश दिया कि अगले दिन उन्हें रामबाग में जाकर मिलूं। मैंने उन्हें फिर सलाम किया और डीएसपी प्लोमर से पूछा, कल रामबाग में किस जगह मिलना है? प्लोमर ने एक सिपाही को आदेश देकर कहा कि इसे अभी कोतवाल के पास लेकर जाओ। वह सिपाही मुझे पकड़कर कोतवाली ले गया और वहाँ कई और लोग भी थे। वहाँ शाम के सात बजे तक उकड़ू बैठने का आदेश मिला। सारी रात या तो बैठकर या खुले मैदान में लेटकर बितानी पड़ी। अगले दिन हम सभी को रामबाग ले जाया गया। वहाँ हमें बहुत देर तक धूप में खड़ा रखा गया और मिलिट्री के एक हवलदार ने हमें सलाम करना सिखाया। लाला हरगोपाल खन्ना का क्या कसूर था? वो बीए पास थे। सामने से आ रहे डायर को सलाम किया, सलाम करने का तरीका पसंद नहीं आया, इसी बात पर इतनी सजा दे दी गई। ऐसे ही एक दिन सड़क से जाते हुए डायर को कुछ लोग मिले। उनका सलाम भी उसे पसंद नहीं आया। उसने तुरंत उन निर्दोषों को गिरफ़्तार करने का आदेश दे दिया। पुलिस वाले उन्हें पकड़कर थाने ले जाते हुए उस गली से जाने लगे जिसमें रेंग कर चलना पड़ता था। जैसे ही वे निर्दोष लोग उस गली में दाखिल हुए, वहाँ तैनात सैनिकों ने उन्हें रेंग कर चलने को कहा। जब इन लोगों ने बताया कि हम यहाँ अपनी मर्ज़ी से नहीं आए, पुलिस वाले पकड़कर लाए हैं तो जवाब मिला, कारण जो भी हो, इस गली में घुस गए हो, अब तो रेंग कर ही पार करना होगा। उन्होंने वैसा ही किया।
एक और आदेश दिया गया कि शहर के सभी वकील स्पेशल कांस्टेबल होंगे और वे लॉ एंड ऑर्डर सुनिश्चित करने का काम करेंगे। आदेश नहीं मानने पर उन्हें भी बैंत, गिरफ्तारी और गोली तक मार देने की धमकी दी गई। प्रतिष्ठित वकीलों से मेज और कुर्सियाँ उठवाई गई। शायद सुनकर आपको विश्वास ना हो, कांग्रेस ने जो जाँच की थी उस टीम में MAHATMA GANDHI, मोतीलाल नेहरू, देशबंधु चितरंजन दास, मदन मोहन मालवीय, अब्बास तैयब जी, एम आर जयकर और के संथानम थे। इनकी रिपोर्ट में यह सब हाल दर्ज है, आप पढ़ सकते हैं। कुल तिरानवे वकीलों को वह अपमान सहना पड़ा था। 10 अप्रैल को वकील गुरदयाल सिंह सलारिया और मकबूल महमूद ने अपनी जान दांव पर लगाकर रेलवे ब्रिज से भीड़ को हटाने की कोशिश की थी। उन्हें भी अंग्रेजों ने इनाम में जेल भेज दिया। 10 अप्रैल को भीड़ के हमले में मारे गए पाँच अंग्रेजों में एक रॉबिन्सन और एक रॉलैंड भी थे। मकबूल महमूद बताते हैं कि मुझे गिरफ्तार करने के बाद पुलिस ने मुझ पर दबाव बनाया कि जिन लोगों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है उनको पहचानते हुए बयान दीजिए कि आपने उन लोगों को रॉबिन्सन और रॉलैंड की हत्या करते हुए देखा है, जबकि ऐसा कुछ हुआ नहीं था। मकबूल महमूद ने ना रॉलैंड की हत्या करते किसी को देखा था, ना रॉबिन्सन की। अनेक निर्दोषों को यूँ ही गिरफ्तार करके महीनों महीनों जेलों में सड़ाया गया, न कोई एफआईआर न चार्जशीट। उन्हें प्रताड़ित करके झूठा गवाह बनने के लिए दबाव डाला जा रहा था। जो मान गए उन्हें इनाम दिए गए और बेगुनाहों को फांसी जैसी सजाएँ उनकी मदद से दिलाई गई। आज इस कहानी को यहीं विराम देते हैं। अगली बार बात करेंगे लाहौर में आम लोगों पर, निर्दोष लोगों पर हुए अत्याचारों की। ये जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिखकर हमें ज़रूर बताइएगा। चैनल को यदि अभी सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे नए वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल सकें। जय हिंद, जय Bharat.